Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं Haleema Sadia आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं Tahir Gora के साथ बातचीत करूँगी 9/11 की एनिवर्सरी के हवाले से, भारत की प्रेसिडेंसी में होने वाली G20 की फाइनल समिट के हवाले से, ख़ास तौर पर इस हवाले से कि इस समिट में क्या अहम फैसले हुए। इस समिट के दौरान प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऑफिस की जानिब से प्राइम मिनिस्टर Trudeau के लिए एक सख्त प्रेस नोट सामने आया, इसके बारे में भी जायज़ा लेंगे। इस मौका पर सऊदी प्रिंस का मुमकिना दौरा Pakistan ना हो सका, इसकी वजूहात और मुख्तसर बातचीत करेंगे हम Pakistan की इकनॉमिक हालात और चित्राल पर तालिबान की चढ़ाई के हवाले से। तो सबसे पहले तो Tahir Gora साहब, मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ और फिर उसके साथ ही मैं आपसे ये पूछती हूँ कि 9/11 की एनिवर्सरी के हवाले से क्या आपको लगता नहीं कि अमेरिका और दुनिया 9/11 को भूलते जा रहे हैं?
जी, ये बड़ा ही रेलेवेंट सवाल है। सच्ची बात यह है कि 9/11 का ये जो दिन है, आज जब चढ़ा तो फौरी तौर पर शायद मुझे भी याद नहीं आया। फिर जब मैंने तारीख देखी तो मुझे रिकॉल हुआ कि आज तो 9/11 है। फिर मैंने देखा, मैंने अब आजकल हम अखबारात पूरी दुनिया में आलमोस्ट ख़ास तौर पर वेस्टर्न वर्ल्ड में पेपर, न्यूज़पेपर कम देखते हैं, हम उसका ऑनलाइन वर्जन देखते हैं। तो मैंने सी एन एन जो वहाँ का एक बहुत बड़ा मीडिया आउटलेट है उसमें देखा तो मुझे कहीं हेडलाइन कहीं नज़र नहीं आई। मैं बड़ा शौक हुआ, कहीं नीचे करके एक थी खबर कि एनिवर्सरी के सिलसिला में एक सेरेमनी हुई। फिर सो मच सो मैं यूट्यूब का जो चैनल है वाइट हाउस का, उस पर गया, खबर ही नहीं है। फिर मैंने यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के उसमें देखा कि शायद कोई स्पेशल किस्म का कोई वीडियो क्लिप लगा हो, कोई खबर ही नहीं है। फिर मैंने गूगल किया तो पता चला कि एक एनिवर्सरी एज यूजुअल हुई है, जिसके लिए प्रेसिडेंट बाइडन का भी मैसेज है और वाइस प्रेसिडेंट का भी मैसेज है। फिर मैंने सोचा कि हम कनाडा में हमारे भी जो शहरी थे कैनेडियन, वो भी मारे गए थे। फिर मैंने कनाडा के न्यूज़पेपर जो हमारा टोरंटो स्टार सबसे बड़ा है, उसकी वेबसाइट पे ऑनलाइन वर्जन पे गया, तो वहाँ पे जो खबर थी सबसे बड़ी हेडलाइन जो थी, और वो इम्पोर्टेंट खबर है, वो हेडलाइन ये थी कि जो लंदन ऑन्टेरियो में ग़ालिबन दो तीन साल पहले एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, एक लड़के ने चार लोगों की फैमिली को, मुसलमानों की फैमिली को आ, मार दिया ट्रक के नीचे, वो सबसे बड़ी खबर थी। यकीनी तौर पर वो खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है, होनी चाहिए। ये उसके बारे में वो एक थी जो प्रोसिक्यूटर थी, लॉयर, उनकी पूरी डिटेल थी कि ये एक quote unquote white supremacist था जिसने किया। अच्छा, ये मैं ये सोचने लगा कि अगर टोरंटो स्टार में ये खबर हेडलाइन है ऑनलाइन वर्जन में, तो इसके साथ एक सेमी हेडलाइन 9/11 को याद करने की भी होनी चाहिए थी, जिसमें यानी अगर जिस एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी ने उन चार लोगों को मतलब मारा, उनकी हलाकत का आइडियोलॉजी ज़िम्मेदार थी, यानी वो जो उस खबर के मुताबिक सुप्रेमिस्ट, जो वाइट सुप्रेमिस्ट एक लड़का है उसने किया, तो जिसने तीन हज़ार जिस आइडियोलॉजी ने या जिसके पीछे लोग, आइडियोलॉजी के पीछे छुपे लोगों ने तीन हज़ार लोगों को मारा और बेपनाह दुनिया को बदला, उसकी खबर ही नहीं थी।
और एक बहुत बड़ी बिल्डिंग जो कि लेगेसी,
एक नहीं दो बिल्डिंगें, पेंटागन पे हमला, पेंसिल्वेनिया में हमला, बिल्डिंगें जी छोड़िए, वो अपनी जगह पे एक है, पूरी दुनिया बदल गई, हजारों लोग मर गए और नहीं है खबर। मैंने फिर बीबीसी की ऑनलाइन जो मेन है उसमें देखा, उर्दू में भी कोई जिक्र नहीं था बीबीसी उर्दू में, वैसे वो ज़रा ज़रा सी खबर को अपने पर्सपेक्टिव में लाते हैं, वो तो खैर था ही नहीं। मैंने कहा चले मेन को देख लूँ, तो वो नीचे कहीं छुपा हुआ एक था, एक छोटा सा आर्टिकल, मैं हैरान हुआ। फिर मैंने कनाडा के दूसरे न्यूज़पेपर को देखना शुरू किया तो एक आदमी कहीं उसका जिक्र था। तो जो आपका सवाल था कि क्या दुनिया 9/11 को भूल गई है, क्या अमेरिका जो उसका सबसे डायरेक्ट विक्टिम था भूल गया है, तो जो मैंने आपको सूरत हाल बताई उसके मुताबिक तो लगता है कि अगर वो मुकम्मल नहीं भूले तो काफ़ी हद तक भूल गए हैं, उनकी प्रायोरिटीज़ बदल गई हैं। और बहरहाल मुझे दुख हुआ और इस सैड डे को याद करते हुए दुख हो रहा है कि हम कितने पॉलिटिकल करेक्टनेस में पड़ गए, दुनिया, ख़ासतौर पर हमारी वेस्टर्न दुनिया। तो देखिए फिर आने वाले दिनों में क्या होता है, यही कह सकता हूँ।
चलिए फिर आगे बढ़ते हैं G20 के समिट की जानिब। तो ये बताइए कि ये भारत में G20 का ये साल कैसा रहा और ये समिट कैसा है?
देखिए जी, भारत में G20 के हवाले से जो 2023 का साल रहा वो G20 की प्रेसिडेंसी का साल रहा। बहुत ही मैं समझता हूँ ये अहम इवेंट था भारत में और इसका सबसे बड़ा जो हुआ है समिट वो अभी 9 और 10 सितंबर को, यानी 11 सितंबर जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं, उससे एक दिन पहले हुआ है। Maybe I have missed that line कि उस समिट में बड़ी अहम बातें हुई हैं। क्या 9/11 को भी याद किया गया है कि नहीं? मैंने शायद वो मिस की है, हो सकता है कि किसी लाइन में कहीं जिक्र हुआ, लेकिन ये बात तय है कि ढका छुपा ही कहीं पर जिक्र हुआ। और मुझे तो ये शक है कि शायद ढका छुपा भी नहीं है, मुझे याद ही नहीं पड़ता कि मैंने किसी जो जॉइंट स्टेटमेंट में उसका जिक्र सुना हो। बहरहाल अब 9-10 सितंबर को जो बातें हुई भारत में बड़ी इंपॉर्टेंट थी और दुनिया के दुनिया भर के टॉप लीडर्स इकट्ठे हुए हुए थे। और ये बात बहरहाल तय है कि भारत का जेस्चर और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जेस्चर बहुत आसमानों को छुआ, चूँकि सिर्फ जेस्चर की बात नहीं थी, भारत ने जिस तरीके से G20 को पूरे साल कंडक्ट किया, उसके बहुत सारे समिट हुए, छोटे छोटे, दरमियाने, और ये सबसे बड़ा समिट था। उसमें भारत ने अपने आप को इस्टेब्लिश किया इंटरनेशनल स्टेज पे। अगरचे भारत कई सालों से इस्टेब्लिश कर रहा है, मगर अब तो उसने जिसे कहते हैं ना मोहर लगा दी और जी फ्रंट उन्होंने साबित किया।
फ्रंट लाइन।
चूँकि इसमें देखिए जो बड़े फैसले हुए, बहुत बड़े फैसले हुए। एक तो ये भारत ही कर सकता था, भारत ने अफ्रीकी यूनियन को मेंबर बन, बनवाया G20 का, क्योंकि भारत खुद को ग्लोबल साउथ का एक लीडर कहता है, ना सिर्फ लीडर कहता है, भारत वैसे लीडर कहता नहीं, भारत एक हम्बल सिविलाइजेशन है, वो सिर्फ काम करते हैं भारतीय सिविलाइजेशन के लोग, और उस काम से वो ये कहते हैं कि हम ग्लोबल साउथ की बात करेंगे, ये दुनिया एक फैमिली है, ये ज़मीन एक सबकी एक फैमिली है। तो वो वो यही थीम था G20 का भारत में, उन्होंने ये किया। फिर इसके साथ साथ जो एक इकोनॉमिक कॉरिडोर है भारत से मिडल ईस्ट, मिडल ईस्ट से यूरोप, और ऑफ कोर्स यूरोप से इवेंचुअली यूएस तक का तो बनता ही है, वो तो बाई सी बनता है, लेकिन भारत से किस तरह कनेक्टिविटी बनेगी मिडल ईस्ट तक और मिडल ईस्ट से यूरोप तक, ये एक मुंह तोड़ जवाब था चाइना के बहुत सारे रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव्स को। सिर्फ वो Pakistan का सी पैक ही नहीं है, लोगों की सिर्फ नज़र Pakistan के सी पैक पे है जो कि अभी ठीक से मुकम्मल भी नहीं हुआ और वो शायद पूरा मुकम्मल हो भी नहीं सकता, वो उसमें कोई ना कोई रुकावटें रखने ही रहते हैं और उसकी वजूहात अपनी जगह पे। लेकिन ये जो है ये बहुत सीरियस लोगों का काम है, सीरियस रिस्पॉन्सिबल नेशंस का काम है, जिसमें भारत है, मिडल ईस्ट के जी ख़ासतौर पर जीसीसी कंट्रीज़ हैं, यूरोपियन यूनियन के जितने ममालिक हैं और यूरोप के जितने ममालिक हैं, ये ये सब बहुत सीरियस है और इनका आपस में ट्रेड उसका बहुत बड़ा वॉल्यूम है। वो मेरा ख्याल है दुनिया का more than fifty percent trade है, शायद fifty to seventy five percent trade है। तो ये हर जो चाइना के जो रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव्स हैं, जो सी पैक है, इस तरह के मंसूबों का एक मुंह तोड़ न सिर्फ जवाब है बल्कि एक काउंटर एक्शन है। क्योंकि चाइना के तो ये जो सी पैक टाइप जो है इनिशिएटिव, ये हर जगह खटाई में पड़े हुए हैं। जो श्रीलंका में किया वो खटाई में चला गया, चूँकि चाइना इस चक्कर में डेट ट्रैप में डेट ट्रैप में इनको फांसता था, इन गरीब मुल्कों को Pakistan समेत, वो फिर जाहिर है वो काम नहीं करते थे। कारोबार वही होता है जिसमें सबको फ़ायदा हो। ऐसा कोई भी कारोबार नहीं चल सकता कि जी मैं अपने पैसे से किसी दूसरे को डेट ट्रैप में फांस लूँ और फिर कारोबार भी चले, वो चल नहीं सकता। तो ये बहुत बड़े काम थे। फिर भारत की मेज़ पे, नेगोशिएशन की मेज़ पे सारी दुनिया इकट्ठी हुई और हमने देखा कि जिस तरह बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर हों, फ्रांस के प्रेसिडेंट हों, इटली की प्राइम मिनिस्टर हों, हमारे कनाडा के प्राइम मिनिस्टर भी गए हुए थे, इस पर शायद हम आगे जाके बात करेंगे, अमेरिका के सदर, जीसीसी कंट्रीज़ की लीडरशिप, ब्राज़ील की लीडरशिप, यूरोपियन यूनियन, अफ्रीकी यूनियन, कौन नहीं था G20 की मीटिंग में। तो ये बड़ा ही भरपूर साल था भारत के लिए और भारत ने प्रूव किया है इसकी प्रेसिडेंसी में अपनी डिलीवरेंस को, और ना सिर्फ डिलीवरेंस को बल्कि दुनिया का नक्शा बदलने में, यानी मज़ीद दुनिया में जो इम्प्रूवमेंट हो सकती है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर, उस के ज़िम्न में भी भारत ने बड़े अहम स्टेप उठाए हैं, प्रैक्टिकल स्टेप उठाए हैं।
इसी समिट के दौरान हमारे प्राइम मिनिस्टर जस्टिन Trudeau के हवाले से बहुत गर्मा गर्म खबरें रहीं। प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऑफिस से उनके पीएम Trudeau के साथ मुलाकात के तनाज़ुर में एक प्रेस नोट भी सामने आया। इस प्रेस नोट में भारत ने कनाडा के हवाले से अपने खदशात का इजहार किया है। आप इस बात पर क्या तबसरा करना चाहेंगे?
देखिए, ये एक बड़ा ही सैड स्टेट ऑफ अफेयर है। प्राइम मिनिस्टर Trudeau ने एक वहाँ पे उनका एक प्रेस का स्टेटमेंट भी वायरल हुआ हुआ है जिसमें वो कह रहे हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मैं ख्याल करता हूँ, क्योंकि जब भारत के हुकाम ने उनसे ये कहा कि आपके मुल्क कनाडा में भारत के ख़िलाफ़ साजिशें होती रहती हैं, भारतीय कम्युनिटी जो है, इंडो कैनेडियंस जो हैं, उनकी वर्शिप पे भी, वर्शिप प्लेसेस पे, मंदिरों पे अटैक होते रहते हैं, जो डिप्लोमेट्स हैं भारत के यहाँ पे, उनको जान से मारने की धमकियाँ मिलती रहती हैं। तो ये सारी बातें उठाई। तो उस पर उन्होंने कहा जी कि हम, प्राइम मिनिस्टर Trudeau ने कहा कि हम ख्याल रखेंगे, हम वायलेंस को नहीं बर्दाश्त करेंगे। मगर पता नहीं प्राइम मिनिस्टर Trudeau को कभी याद भी आता है कि नहीं आता कि यहाँ पे एयर इंडिया बॉम्बिंग में यानी 9/11 की टेररिज्म से पहले एयर एविएशन की सबसे बड़ी टेररिज्म हो चुकी है और उसके पीछे जो आइडियोलॉजी थी वो यही थी जिसकी बात भारत कर रहा है। लेकिन वो कहते हैं जी कि नहीं जनाब, हम तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात भी करते हैं। जब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की जब बात करते हैं तो फिर प्राइम मिनिस्टर Trudeau का अपना जो किरदार है वो वो बड़ा ब्लीक है। अब जो प्राइम मिनिस्टर मोदी और प्राइम मिनिस्टर Trudeau के बीच में एक छोटी सी मीटिंग भी हुई है, कहा जाता है शायद आठ दस मिनट की है, और फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऑफिस से एक प्रेस नोट आता है जो बहुत ही मुख्तसर है। मैं उसके दो तीन जुमले यहाँ पे पढ़ता हूँ ताकि हमारे व्यूअर्स को अंदाज़ा हो कि ये मीटिंग टेंस थी। उसमें ये कह कहा गया उस प्रेस नोट में जो प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऑफिस से है कि Prime Minister Modi met Prime Minister of Canada His Excellency Mr. Justin Trudeau on 10th September on the sideline of the G20 summit in New Delhi. Prime Minister Trudeau congratulated Prime Minister on the success of India's G20 presidency. Prime Minister highlighted, uh, Prime Minister means uh, Prime Minister Modi highlighted that in, that India-Canada relations are anchored in shared demo, democratic values, respect for rule of law, and strong people-to-people ties. He conveyed our strong concerns about continuing anti-India activities of extremist elements in Canada. They are promoting uh, secessionism and uh, inciting violence against Indian diplomats, damaging diplomatic premises and threatening the Indian community in Canada and their places of worship. The nexus of such forces with organized crime, drug syndicates, and human trafficking should be a concern for Canada as well. It is essential for the two countries to cooperate in dealing with such threats. Prime Minister means Prime Minister Modi also mentioned that a relationship based on mutual respect and trust is essential for the progress of India-Canada relationship. बड़ी ही स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऑफिस की।
और ये रियलिटी पे बेस करती है। तो बहरहाल ये है प्राइम मिनिस्टर Trudeau का जो विज़िट, उसका फेट भारत में। और बदकिस्मती से प्राइम मिनिस्टर Trudeau जब भी भारत में जाते हैं कोई ना कोई ब्लंडर बातें करते हैं और प्राइम मिनिस्टर Trudeau उन बातों की वजह से ना सिर्फ इंडियन प्रेस में तनकीद का निशाना बनते हैं बल्कि पूरी दुनिया में तनकीद का निशाना बनते हैं। और एक एम्बेरसमेंट भी होती है एज कैनेडियन कि मिस्टर Trudeau बहुत ही चेरी पिकिंग वाले आदमी हैं, जो बात उनको सूट करती है वो करते हैं। जब ये प्राइम मिनिस्टर बन रहे थे आठ साल पहले, मैं तभी बड़ा ही कंसर्न था कि भाई अगर ये प्राइम मिनिस्टर बन गए तो क्या कनाडा का हशर होगा। तो over the period of time उन्होंने अब तक साबित कर दिया है कि कनाडा को इंटरनेशनल स्टेज से गिराया है और अजीब व गरीब किस्म के कल्चर यहाँ पे उन्होंने परवान चढ़ाए हैं। और ये जो हमारे पप्पू प्राइम मिनिस्टर हैं, अजीब व गरीब आदमी हैं, तो बहरहाल इस पर काफ़ी ले दे हो रही है, लेकिन बहरहाल as a Canadian I am shocked and I am sad.
Social media पर लाखों ऐसी पोस्टें देखने को मिल रही हैं जिसमें कहा जा रहा है कि पीएम जस्टिन Trudeau की काफ़ी इंसल्ट हुई है, हत्ता कि हमारे ऑपोजिशन लीडर ने भी अपनी एक ट्वीट में इसी तरफ इशारा किया है। तो इस सारी सूरत हाल के बाद आप पीएम Trudeau का पॉलिटिकल फ्यूचर कैसा देखते हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं पियर पोलीवर जो हमारे कंजर्वेटिव पार्टी के लीडर और कनाडा के ऑफिशियल अपोजिशन लीडर हैं, उनका एक ट्वीट मैं पढ़ता हूँ। उन्होंने स्क्रीन शॉट लगाया अपनी ट्वीट के साथ टोरंटो सन अखबार का जो फ्रंट पेज है, उसमें this way out Toronto Sun ने कहा है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी हैंडशेक कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर Trudeau के साथ और वो Trudeau को कह रहे हैं यूं इशारा सा करके कि भाई हैंडशेक हो गया, बाहर को निकलो। तो वो अखबार लिखता है कि Trudeau finds he has few friends at G20 summit in India. ये अखबार लिख रहा है और ये सिर्फ इंडिया के साथ मामला नहीं है। प्राइम मिनिस्टर Trudeau के बारे में अखबार कह रहा है Trudeau finds he has few friends at G20 summit in India. ये टोरंटो सन कह रहा है। इसी स्क्रीनशॉट को उन्होंने अपनी ट्वीट में पियर पोलीवर ने इस्तेमाल करते हुए लिखा। उन्होंने कहा कि putting partisanship aside, no one likes to see a Canadian Prime Minister repeat, repeatedly humiliated and trampled upon by the rest of the world. Pierre Poilievre भी यही बात कर रहे हैं कि ये ये ह्यूमिलिएशन प्राइम मिनिस्टर Trudeau की सिर्फ और सिर्फ इंडिया से नहीं हो रही, ये रेस्ट ऑफ the world से हो रही है, जो बात टोरंटो सन कर रहा है। खबर में प्राइम मिनिस्टर मोदी उनसे हैंडशेक करते हुए मुंह उधर करते हैं और कहते हैं भाई तुम इधर ही निकल जाओ, इशारा कर रहे हैं। तो ये ये हाल है प्राइम मिनिस्टर Trudeau की कैपेबिलिटीज़ का और दुनिया में सफारती आदाब का और जिसको पियर पोलिवर कह रहे हैं। आपने कहा सोशल मीडिया पे लाखों पोस्ट ऐसी मिल रही। बिल्कुल आपने ठीक कहा। एक वायरल हुआ हुआ है गालबन टाइम्स नाउ का एक आठ नौ मिनट का वीडियो क्लिप जो अंग्रेज़ी में है और एक पंजाबी भाई हैं जो इंडिया में ही जर्नलिस्ट हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये एक इनसिग्निफिकेंट मुल्क का इनसिग्निफिकेंट प्राइम मिनिस्टर है और ये कहीं G20 की पिक्चर्स में कहीं कहीं जैसे होता है ना दूर का एक तारा के तौर पर नज़र आ रहा है, कहीं पे नज़र नहीं आ रहा। ये फ्रंट सीट पे बैठा हुआ कहीं नहीं हमारा प्राइम मिनिस्टर, ये कहीं पीछे है या इधर है, मुंह उसका सूजा हुआ है, अजीब व गरीब इसके हालात हैं। और मतलब हमारा कनाडा जिसको हम बेपनाह प्यार करते हैं, उसका इंटरनेशनल स्टेज पे मिस्टर Trudeau ने ये हाल कर दिया है कि सिर्फ ये इंडिया के साथ मामला नहीं है, मतलब अखबार खुद कह रहा है कि इस G20 के समिट में Mister Trudeau finds few friends. अब देखिए ना, वहाँ पे फ्रांस के भी सदर थे, इटली की भी प्राइम मिनिस्टर थी, वाइस सॉरी चांसलर थे जर्मनी के भी, यूरोपियन यूनियन के लीडर थे, जर्मनी के लीडर थे। ये वहाँ पे कहीं भी कोई अहमियत नहीं हासिल की प्राइम मिनिस्टर Trudeau ने। ये अपने ही वो दो तीन फैशनेबल जो सो कॉल्ड लेफ्ट के जुमले हैं वो बस बोलता रहता है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये वो। अब आपने लाखों पोस्ट की जिक्र की, तो अब ये इसकी यही एक वीडियो क्लिप वायरल हुई है जी, क्या है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का ख्याल है। और आप यकीन कीजिए, मैंने पर्सनली लाखों नहीं तो हज़ारों कैनेडियंस के, कैनेडियंस भी कोई इंडियन बैकग्राउंड के नहीं, quote unquote white Canadians, mainstream Canadians के, मैंने Twitter पे, Facebook पे, मैंने तो हज़ारों देखे। और जाहिर है अगर आप उस पर कोई दो चार दिन लगाएं तो लाखों भी हो जाएंगे। जो मतलब एक एक कैनेडियन साहब ने लिखा, ओ ओके अच्छा, ये Trudeau सिर्फ कनाडा में ही अनपॉपुलर नहीं है, ये ये कनाडा के बाहर भी काफ़ी अनपॉपुलर है। हालांकि ये शख्स जब प्राइम मिनिस्टर बना था तो ये काफ़ी वर्ल्ड वाइड पॉपुलर हुआ था, लेकिन अब इसकी अनपॉपुलैरिटी का ये आलम है कि पिछले दिनों तीन चार रोज़ पहले ही मैं रेडियो पे सुन रहा था कि किसी कैनेडियन टेलीविज़न का कहना था कि अब शायद Trudeau को ये जो यंग बच्चे हैं जिन्होंने पहले उसको बहुत वोट दिए, वो भी अब ज़्यादा तादाद में वोट नहीं देंगे। तो प्राइम मिनिस्टर Trudeau की जो मैं कहूँगा कोट अनकोट इंसल्ट होती है, और ये अभी इंडिया में हुई, इंडिया में तो कंसेक्यूटिव सेकंड टाइम हुई ना, पहले ये 2019 में गालबन गए थे तब हुई, आ, मेरा ख्याल है 2019 ही था, और अब अब फिर ये हशर हुआ। लेकिन आप देख लीजिए इस इस दौरान और भी G20 के हुए समिट्स हुए और भी इंटरनेशनल फोरम हुए, He was not received well by world leaders और जो हज़ारों लाखों कैनेडियंस सोशल मीडिया पे कल से लिख रहे हैं कि Trudeau जो हैं वो आ, मतलब the most hated prime minister मतलब अब ये इतने स्ट्रॉन्ग वर्जन के ख़िलाफ़ आ रहे हैं। Trudeau मस्ट रिज़ाइन ये हैशटैग चल रहे हैं। और चलिए ये तो पॉलिटिक्स में होता है कि आपके मुखालिफीन मौका ढूंढते हैं मगर जो जनता है जो अवाम है वो इतनी फेडअप हो गई है इनसे। जिन्होंने इनको वोट दिए थे ख़ासतौर पर मुस्लिम कम्युनिटी वो इस बात पे परेशान है कि भाई इसने ये जो ज़रूरत से ज़्यादा ये जो जेंडर एजुकेशन है जेंडर सेक्स एजुकेशन है उसमें क्या मैस नहीं किया Trudeau ने। और फिर ये अब आ, मतलब बस इसके पास एक ही आजकल मंत्र है freedom of expression freedom of expression की बात करते हैं तो पूरी दुनिया इनको मिरर दिखाती है कि भाई कौन सा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन तुमने तो इमरजेंसी लगाई थी कनाडा में। तुमने तो ट्रकर्स को प्रोटेस्ट करने का ठीक से राइट ही नहीं दिया था तुमने तो उनके बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए थे। तो तुम किस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करते हो? कि किस किस तरह के ड्रैकोनियन लॉज ये शख्स फ्री एक्सप्रेशन के ख़िलाफ़ कर रहा है पास कर रहा है। तो अनबिलीवेबल मैं ये समझता हूँ कि हमारा इतना खूबसूरत देश है और उसकी अब इकोनॉमिक हालत भी ख़राब है उसका इंटरनेशनल जेस्चर भी ख़िलाफ़ है तो हम मतलब क्या करेंगे? ज़ाहिर है लीडरशिप और पॉलिटिकल पार्टी के चेंज होने का वक्त है जब भी इलेक्शन हो। I hope कि पियर पोलिवर इनको रिप्लेस कर सकेंगे वो वो जाने और उनका काम जाने। लेकिन at the moment mister Trudeau ने तो बहुत ही बुरा हम कैनेडियंस का इमेज बनाया है और मुझे इस पर बहुत दुख होता है।
इसी समिट के हवाले से आ, ये खबर बहुत आम हुई कि सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सुल्तान Pakistan का दौरा करेंगे। आ, लेकिन दर हकीकत ऐसा नहीं हुआ। तो आप इसकी क्या वजह समझते हैं और उस पर क्या तबसरा करेंगे?
देखिए जी आप वो मोहम्मद बिन सलमान कहना चाह रही हैं। मोहम्मद बिन सलमान जो हैं उनके Pakistan के दौरे के हवाले से बहुत चहमगोइयाँ थी Pakistan में। Pakistan में भी आ, कोई अच्छी खबर तो इस वक्त है नहीं। हर तरफ बुरी खबरों का एक और बुरे हालात का एक जाल वहाँ पे तना हुआ है। तो उनके लिए तो बस यही खबर होती है कि अगर हम क्रिकेट मैच जीत जाएं तो हम पूरी दुनिया में नंबर वन हो गए। तो वो तो इन्हीं चक्करों में बेचारे रहते हैं। आ, वो तो इमरान खान की गवर्नमेंट में अगर कहीं ये क्रिकेट मैच जीतते थे तो वो तो इस्लाम की फ़तह करार दिया करते थे। इस तरह का माइंडसेट है अनफॉर्चुनेटली एंड अनबिलीवेबल। तो अब ये सिचुएशन है, अब इस तरह की खबरें भी नहीं है तो वो कहाँ जाएं, क्या करें, क्या ना करें।
तो मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से Pakistan के जो निगरान प्राइम मिनिस्टर हैं, शायद आपने और मैंने पिछले हफ्ते शो में बात की थी, उन्होंने दावा किया था कि वो 25 बिलियन डॉलर लाएंगे। फिर रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी की खबर थी, जब रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी ने मोहम्मद बिन सलमान के ऑफिस से तस्दीक करना चाहा कि भाई क्या 25 बिलियन डॉलर आएंगे, तो उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। यानी ये कह रहे हैं कि इतने अरबों आएंगे, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होगी, ये अपने को बेचने को तैयार हैं। आजकल इनका जो मिशन है पाकिस्तानियों का कि जी हम अपनी ज़मीनें ज़राई बेच देंगे, अरबों का पैसा आएगा और पता नहीं, पहले ये थी तेल की यहाँ पे कुएं निकल आएंगे, फिर ये दूध की नहरें बह जाएंगी, फिर चीन की वजह से शहद की जो हैं झीलें निकल आएंगी। अब इनका सिर्फ ये कहना है कि जी अब ये अरब ममालिक से ये जो ग्रीन इनकलाब आएगा, ग्रीन रेवोल्यूशन आएगा। अब वहाँ से कुछ छोटी मोटी खबर आती है, वहाँ से कोई इनको घास नहीं डाली जाती। तो मोहम्मद बिन सलमान के बारे में इन्होंने कह दिया था जी कि इम्कान है वो आएंगे। पहले तो ये था कि वो ख़ास तौर पर आएंगे, फिर चंद घंटों के लिए आएंगे, और अब दो तीन दिन पहले ये वाज़ेह हो गया कि मोहम्मद बिन सलमान के ऑफिस से ये कहा गया कि हम अपने इस पोटेंशियल विज़िट को पोस्टपोन करते हैं। अब वो उससे पहले भी एक बार पोस्टपोन हो चुका है, ये कंफर्म भी नहीं था विज़िट, मगर बहरहाल ये भी पोस्टपोन है या कैंसिल है। और आगे का क्या प्लान है वो भी नहीं पता, चूँकि ख़ुद Pakistan को अपने प्लान का नहीं पता कि आगे उनका क्या प्लान है। वो तो बस ग्रीन, आजकल ग्रीन इनकलाब के चक्कर में है। उनके जो सिपह सलार हैं वो तो ये ख़बरें दे रहे हैं कि जनाब के हम आ, अपनी इकॉनमी को ऐसा करेंगे कि दुनिया देखेगी। लेकिन किस तरह दुनिया देखेगी आपकी इकॉनमी को, क्या उसमें जादू चलाएंगे? बस वो एक स्टेटमेंट चल चल रही होती हैं और मसाइल बेपनाह हैं। उधर से कोई तालिबान के इश्यूज रहते हैं और इन्हीं मसाइल में वो ढोल भी बजाते रहते हैं। लेकिन बाय the way frankly अब वो ढोल बजाने की पोजीशन में भी नहीं है। ढोल बजाने वाले जो सियासी लीडर हैं, ख़ासतौर पर इमरान खान, वो ख़ुद जेल में बैठे हुए हैं। जब वो जेल से जेल नहीं गए थे तब वो कहते थे कि मैं दोबारा आ गया तो मैं हर चीज़ ठीक कर दूंगा। तो अब वो आजकल हमें पता ही नहीं वो क्या कर रहे हैं। जब वो जेल से आएंगे तो वो भी इसी तरह के बयानात देते फिरेंगे। तो सूरत हाल जो है वो ये है कि मोहम्मद बिन सलमान साहब ने Pakistan का दौरा नहीं किया, उनके दौरे की कोई ख़बर नहीं। जो 25 बिलियन डॉलर उनका Pakistan में आना है वो कभी 25 से 75 बिलियन डॉलर भी बना देते हैं और कभी वो कहते हैं यूएई भी देगा। अब वो उनको पता नहीं क्या इंडिकेशन देते हैं, हमें नहीं पता। वो उनको यही इंडिकेशन देते होंगे कि जनाब अगर आपको ढंग से चलेंगे तो हो सकता है हम इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कर दें और ये नंबर हो सकते हैं। तो ये फौरी तौर पर समझते हैं कि ये जो उनकी एक डिस्कशन है उनके साथ, यही एक बहुत बड़ी रियलिटी है, तो उसी को उछालने लग पड़ते हैं। तो अनबिलीवेबल Pakistan का, जिसे Pakistan की लैंग्वेज में कहते हैं खुदा ही हाफिज़ है, बल्कि खुदा ही हाफिज़ है इनका, तो कोई कोई इनका तौर तरीका ऐसा नहीं कि जिसको आदमी सीरियस ले सके।
Pakistan की मुआशी सूरत हाल के हवाले से ही Pakistan की मुआशी सूरत हाल दिन ब दिन पहले से अबतर होती जा रही है और फिर फ़ौजी क़यादत और निगरान हुकूमत अरबों की इन्वेस्टमेंट के हवाले से बहुत दावे कर रहे हैं, यानी मिडल ईस्ट कंट्रीज़ के हवाले से। इन दावों की हकीकत पे ज़रा मज़ीद तबसरा कीजिए।
जी जी बिल्कुल, मैंने अभी इस पे बात की, थोड़ी मज़ीद मैं बात खोलता हूँ। देखिए, बात यह है कि ये जो दावे हैं ये सारे के सारे यक तरफा हैं, ये Pakistan के ही दावे हैं। हमने मतलब अरब न्यूज़ में, ये खलीज टाइम में उनके जो हेड ऑफ द स्टेट्स हैं उनकी तरफ से तो कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं देखी कि जो उन्होंने फर्म कहा हो कि we are going to invest 25 billion dollar. ये सब जो है ना दावे इनकी तरफ से आ रहे हैं। हो सकता है इनकी बातें होती हों, वो इनको कोई इंडिकेशन देते हों, लेकिन I am sure वो इंडिकेशन देने के साथ साथ इनको बहुत सारी शराइत भी बताते होंगे। वो एनवायरनमेंट जो वो चाहते हैं, जिन एनवायरनमेंट की बुनियाद पर वो अगर इन्वेस्टमेंट पोटेंशियल करेंगे, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो कपल हंड्रेड मिलियन डॉलर हो या कपल बिलियंस डॉलर हो, तो वो वो भी होगी। वो पिक्चर ये हमें नहीं बताते हैं। अच्छा, मुझे तो खैर या आपको तो हमें इस पिक्चर के जानने में भी कोई इंटरेस्ट नहीं है। अगर इनका भला होगा तो इनका होगा, हमें खुशी होगी, गरीब आवाम नहीं पिसेगी। लेकिन जो जर्नलिस्टिक जो हमारी रिसर्च होती है उसमें वो सारे के सारे दावे वो यक तरफा होते हैं, वो कहीं पे डबल चेक नहीं हो पाते कि हम कहें जी कि इन्होंने कहा हमें इतने बिलियन, पचास बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट आएगी मिडल ईस्ट से, हमें पता चल जाए, वहाँ से कंफर्म हो जाए कि वो आई है, तो हम कहें ठीक है, एटलीस्ट उन्होंने कहा तो है। अच्छा, अगर फ़र्ज़ कीजिए उन्होंने कोई इंडिकेशन दी भी है कि जनाब अगर इस तरह के सर्कमस्टांसेस होंगे, इस तरह के हालात होंगे, तो हम ग्रेजुअली स्लोली एक बिलियन से इतने बिलियन की इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो क्या ये इस पोजीशन में Pakistan की इस्टेब्लिशमेंट, Pakistan के स्टेक होल्डर या पाकिस्तानी कौम है कि वो उनकी जो रिक्वायरमेंट है उस इन्वेस्टमेंट के लिए वो पूरे कर सकते हो? तो मेरा ये ख्याल है कि जितने इनके दावे हैं इन्वेस्टमेंट के, वो सब बहुत ही शैलो एंड हॉलो हैं और उसके पीछे जो एनवायरनमेंट चाहिए, जो इन्वेस्टमेंट करने के लिए एक किसी भी कारोबारी इदारे को, कारोबारी मुल्क को जो एक एनवायरनमेंट चाहिए होती है, वो तो आई I doubt कि ये उनको कभी भी फराहम कर सकते हैं पाकिस्तानी। आई I really doubt.
चलिए आखिर में थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं Pakistan के नॉर्दर्न इलाके चित्राल पर तालिबान की चढ़ाई के हवाले से। आप इस मामले को कैसे देखते हैं, इस पर तबसरा कीजिए।
देखिए, तालिबान जो हैं वो नॉर्दर्न जो Pakistan के इलाके हैं उन पे गाहे बगाहे कुछ ना कुछ वो अपनी मुहिम जोई करते रहते करते रहते हैं और कहीं ना कहीं वो इलाकों पे कब्ज़ा भी कर लेते हैं, फिर छोड़ देते हैं, फिर कुछ पे उनका रहता है। कुछ इलाके तो Pakistan के नॉर्दर्न ऐसे हैं, अगर उन्होंने अपनी रियासत तालिबान ने ना भी बनाई हो तो भी उनका कंट्रोल अरसा दराज से चला आ रहा है, क्योंकि वो इतने बैकवर्ड इलाके हैं और वहाँ पे कोई इतनी एजुकेशन तो है नहीं, ट्राइबल वैल्यूज़ हैं, तो वो उनका ही निज़ाम आलमोस्ट चलता है। कई इलाके ऐसे हैं, लेकिन ये जो इलाका है जहाँ पे उन्होंने इस बार अटैम्प्ट की, इस पे ऐसा नहीं था। ये बड़े रोशन ख्याल लोग हैं, पढ़े लिखे लोग रहते हैं और ख़ास तौर पर कैलाश वैली के जो आ, मतलब हिंदू बरादरी के लोग हैं वो बहुत पीसफुल लोग हैं, उनकी अपनी रवायात हैं, उनके अपने सिस्टम्स हैं और उनका अपना टूरिज़्म का एक निज़ाम है, तो वो वहाँ पे रह रहे हैं। तो ये चूँकि पीसफुल लोग हैं, कैलाश के जो लोग हैं, तो इन पे इस दफ़ा तालिबान ने ये एक मुहिम जोई की है।
चित्राल के इलाके।
जी जी तालिबान ने चित्राल के इलाके में, यानी चित्राल के ही रीजन में वो कैलाश आता है, तो उसमें ये मुहिम जोई की है।
कैलाश।
और पहले तो ये उन्होंने कहा गया, जो ख़बरें हमने देखी कि एक चौकी पर कब्ज़ा हो गया, फिर Pakistan आर्मी ने काउंटर बैक किया, तो इसमें दोनों तरफ कैजुअलिटीज़ हुई, Pakistan आर्मी के लोग भी मारे गए, तालिबान के लोग भी मारे गए। फिर Pakistan आर्मी ने तालिबान यानी अफ़गानिस्तान की सरकार से गिला किया, उन्होंने कहा ये तो हमारे लोग ही नहीं हैं, पता नहीं कौन है, तो वो भी उन्होंने भी मुबहिम सा जवाब दिया। और फिर देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग बात भी है और जोक वाली बात भी है और मैं शायद रियलिटी भी है, मैं ही जोक कह रहा हूँ, हो सकता है ये रियलिटी भी है। तालिबान ने यानी तालिबान की हुकूमत ने Pakistan में ट्रैवल करने के लिए एक ट्रैवल एडवाइजरी दी है, यानी ये एक बहुत बड़ा वाक़या है। ये आमतौर पर पूरी दुनिया तालिबान के अफ़गानिस्तान में जाने के लिए ट्रैवल एडवाइजरी देती है। इस बार तालिबान ने Pakistan के लिए ट्रैवल एडवाइजरी दी है कि भाई वो ख़तरनाक हैं, यानी अपने वो तालिबान को कह रहे हैं या दूसरे अफ़गान बाशिंदों को कह रहे हैं कि watch yourself, do not go to Pakistan certain areas, वो डेंजरस हैं आपके लिए। यानी अब Pakistan का ये हाल हो गया है कि तालिबान ट्रैवल एडवाइजरी दे रहे हैं। अभी पिछले हफ्ता दो हफ्ते पहले अमेरिका ने और कुछ और ममालिक ने Pakistan के गिलगित बल्तिस्तान के लिए ट्रैवल एडवाइजरी अपने शहरियों को दी हुई थी। तो ये तो सिचुएशन है वहाँ पे। अब बताया जा रहा है कि हालात काफ़ी हद तक अंडर कंट्रोल हैं और वो पीछे तालिबान को धकेल दिया गया चित्राल के उन इलाकों में जहाँ ये घुसे। लेकिन मैं आपको बताऊँ, ग्राउंड रियलिटी फिर डिफरेंट होगी। ऐसा नहीं है कि वो मुकम्मल तौर पर उनको पुश बैक करने में Pakistan आर्मी कामयाब हो गई। वो इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पे जब ये आ जाते हैं तालिबान तो पहले तो वो एक्टिव होते हैं, जब वो थोड़ा सा पुश बैक मिलती है तो फिर वो थोड़े से डीएक्टिव अपने आप को कर लेते हैं, मगर वो अपने आप को गायब नहीं करते। वो उन इलाकों में फिर धीरे धीरे एडजस्ट हो जाते हैं और ऑलरेडी वो आसपास के इलाकों में एडजस्ट हैं ही हैं। तो अब वो ट्राइबल एरियाज़ हैं, अब ये जैसे ये चित्राल के कैलाश वाले इलाके हैं तो इनके भी ट्राइबल वैल्यूज़ हैं और ये लिबरल लोग हैं, हिंदू कम्युनिटी के डिफरेंट सेक्ट्स हैं जो वहाँ पे रहते हैं। तो इनके बारे में मशहूर रहा कि ये इनका स्ट्रॉन्ग होल्ड था, मगर इस बार तालिबान ने वहाँ पे ट्राई किया है। और ये देखिए, ये तालिबान जो हैं बुनियादी तौर पर सिर्फ कोई मजहबी ग्रोह नहीं है, ये एक मतलब इनके भी तालिबान के भी आगे कोई पचास सौ अंदर के ग्रुप हैं जो आपस में भी लड़ते रहते हैं। ये इनकी अपनी दुकानदारी है, एक्सट्रीमिज़म एक्सट्रीमिज़म इनकी आइडियोलॉजी भी है और इनकी दुकानदारी भी है। और फिर ये डिफरेंट क्राइम्स, ड्रग्स में, असले की स्मगलिंग में, तेल की स्मगलिंग में, इस तरह के क्राइम्स में भी ये लोग इन्वॉल्व होते हैं। तो बस एक तरफ ये आ, वो तालिबान की इस्लामिक आइडियोलॉजी होती है, दूसरी तरफ क्राइम्स की दुनिया है, और इन दोनों का वो आपस में तालमेल जो है ना वो जोड़ते रहते हैं और एक दूसरे को यानी वो जैसे कहते हैं ना सपोर्ट करते रहते हैं कि इस्लामिक आइडियोलॉजी इनके क्रिमिनल, जो इनकी इस्लामिक आइडियोलॉजी है, इनके क्रिमिनल धंधों को वो सपोर्ट करे और इनके क्रिमिनल धंधे जो हैं वो इनकी जो इस्लामिक आइडियोलॉजी उसको सपोर्ट करें। बस ये इसी तरह निज़ाम चल रहा है। ये ऐसा नहीं है कि ये तालिबान कोई मुकम्मल तौर पर डिफीटेड हैं, ये वहाँ पर हैं। और ये फ्रैंकली मैं जाते जाते ये बात भी हूँ, लोग ये समझते हैं कि ये सिर्फ 911 के चक्कर में अमेरिका ने पैदा किए। ज़रूर ज़रूर मैं मानता हूँ इस बात को कि मुजाहिदीन और ये सब अमेरिका ने पैदा किए, मगर अमेरिका भी वहाँ पर ही पैदा कर सकता था जहाँ पे ये माहौल हो, जहाँ पे देखिए फसल वहीं पे उगाई जा सकती है जो ज़मीन उस फसल के लिए साजगार हो। तो अमेरिका ने ये जो एक्सट्रीमिज़म की फसल को बढ़ाया था तो वो चूँकि ज़मीन साजगार थी, वहाँ पे बीज ऑलरेडी मौजूद थे, तो मेरा ये कहने का मकसद है कि ये बीज कहीं और जाने वाले नहीं हैं, ज़मीन भी बड़ी साजगार है उस एक्सट्रीमिज़म के लिए। तो ये ऐसा नहीं है कि ये कला कमा इनका होगा, ये बस कभी फसल थोड़ी होगी कभी ज़्यादा होगी, ये इसी तरह निज़ाम चलता रहेगा।
आज के बिला तकल्लुफ़ तबसरों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो Tahir Gora और मेरे साथ देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पेट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.